कि अज़िए अज़िए अपने पेंड राइब को किस तरह से बूटेबल बना सकते हैं अगर आप किसी भी केंप्टर या फिर सबने लैप्टॉप में ओके और नया विंडोज को इसके लिए सबसे पहले आपके पास एक पेंड राइब होना चाहिए और एक वर्किंग पीसी होना चाहिए फ्रेंस जिसमें फ्रेंस आप अपने या फिर सबने लैप्टॉप में उस पेंड राइब को बूटेवल बना सके ओके तो फ्रेंस आज में आप लोगों को इस वीडियो में यही बताने जारा फ्रेंस आप डिस्क पाट कमांड के तुरू किस तरह से अब करना है और देन उसे किस तरह से जो अपने पेंड है यानी वीडियो शुरू करते हैं तो फ्रेंस हमार पास विंडोज 10 PC आप देख सकते हैं तो फ्रेंस यहां पर आपको सिंपली सर्च बॉक्स में टाइप करना है cmd कमांड प्रॉंट होगे तो कमांड प्रॉंट ला सिंपली आपको इसे ओपन करना राट क्लिक करन एज अड्मिस्ट्रेटर से आपको इसे अपन करना ओके तो अब जो है देख सकते हैं हमारे पास कमांड प्रॉंट ओपन हो चुका है और यहां पर प्रेंस जो है वह अब आपको मैं यहां पर दिखाऊंगा पार्टिकुलर Now भाइम और प्रेंस आप कमांड को अम परेंस आप और यहां पर अपर यहां छानि बीच में आको तो यहां पर देख सकते हैं 111 जीवी और 14 जीवी हमारे पास जिए वह 14 जीवी का आई 16 जीवी का पेन यहां पर 14 जीवी तो आपस इसका नो अनुमार लगा ले ना कि है हमारे पास प्रेंड आप डिस्क one ओके आगे हम देख रहे हैं तो यहां पर अपको आपको इसका पहले बैकप लेख ले नहीं तो फ्रेंस आपका जो भी डेटा होगा वह प्रेंस आपका जो हो डिलिट हो जाएगा हो कि Г правда К एप सकते हैं जो हामारा जो है वह फριली हो का है अब परेंस आपको यहां पे crush सकते बार ग्रीम это नहीं तरीण हरा प्रेंस कितना जीए कधे होगे तो यहां ठ्रैंस को पिलीस अपको यहां अपनेस्ट कमाद चलाने क्रिय पर इंटरेट किया उना चाहिए प्रायमरी होना चाहिए तो इसके लिए पार्टीसवर हक्रामीरी और यहां देख सकते हैं किपा परया wykor culprit sensitive होग अब यहाब फक्रैंस आप Tampa अपलेगा Пश्क्रातिक्र ली स्फ़ेशन Est son okay तो यहाँब अच्ट क्योंकि क्यूंकIT पहले करना सब्सक्राइद कर नंद कोई जो खिए परीमरी है यहाँपर सब्सक्राइब कोण आपको प्रेड़ मुछ सब्सक्यार क ऊक ही दहेगा ऊके तो आपको चलाना स्लेक्ट पार्टिवर्ट सब्समार्ट से श्रक्त पार्टिई सानुगर्थ बडoben और है बहुत प्रेंस साथ क्मांट चाहिकल लेखा हूं धर याप कला मता अपरिकसरяжं पार्टिश्ट और मनை मेंच्ट किला भू थाक्तरों पूरा बुट टॉक करेंगा ओके इसके रिए प्रेंस आपको सिंप्ली एक्टिव कमाड़ चलाना है तो यहां पर देख सकते पार्टीशन इज एक्टीव एज एक्टिवेट ओके अभी यहां प्रेंस जो भी है फ्रेंस यहां पर ड्राइब इसे क्या करना है फॉर्मेट करना ओके और वह आप नेक्स्ट कमाड़ चलाना पड़ेगा फॉर्मेट एफस यानि फाइल सिस्टम हमें एंटी एफस देना है ओके फाइल सिस्टम इसवाल टू एंटी एफस ओके और यहां पर फ्रेंस आपको क्विक लिखना अगर क्यों क्विक नहीं भी लिखने तो फिर फ्रेंस फॉर पर्मेट कर देगा हंडेड परसेंट ओके देख सकते हैं और इसको फ्रेंस एक ड्राइब भी मिल चुका है एक ड्राइब ओके यहां पर आप देख सकते हैं ओके तो इसे यहां पर नेक्स्ट अब आपको कमाड़ चला पड़ेगा कि आपके लिटर असाइन कर ना ऑके जब से एकजिट होना एकजिट कमाड़ चलाने के बाद अब यहां पर प्रेंस आपको कमांड फ्राइल प्राइल को डाउनलूट करना है माइक्रोफ के वेबिसाइट से और इसमें किस तरह से मॉंट करेंगे और इस तरह से प्रिष्ट करना सो में अब आप लोगो को इस वीडियो में बताने जारा है तो इसके लिए सबसे पर आपको भी सर्चिंग वेबसाइट को अपन कर ले मैं यहां पर गूगल क्रोम को अपन कर रहा हूं और यहां पर आपको सिंपली टाइप करना है विंडोज 10 डाउनलोडर ओके और यह भी फ्रेंस जो भी फ्रेंस आपको फर्स जो वेबसाइट आपको देखने को मिलेगा वह मायक्रोसफ्ट का वेबसाइट रहेगा तो सिंपली विंडोज 10 डाउनलोडर टाइप करना है और और यहां पर में देख सकते हैं मायक्रोसफ्ट.com कि क्लिक करना है और यहीं से फ्रेंस आप आइसो फाइल को ड अगर ओल्ड वर्जन तो वह अपडेट होकर न्यू वर्जन में आजागा जैसे कि फ्रेंस आप विंडोज उपर में देख सकते विंडोज 10 माई 2020 अपडेट एक नया वर्जन आ चुका है 2004 तो यहां पर मैं आपको सिंपली विन वर्ड कमांड के थुरू में यहां पर पांच जी वितका होगा तो इससे पहले फ्रेंस आपको पांच भी जो है वह रना जाए आपके पास ओके डाउन लोड टूल आपको डाउन लूड करना डाउन लगवग पर अठाथारा एंबी का है और कैश्ष अब यह आप करता हूँ अब यह प्रेंस आपको यह डाउन हो चुका है संपली हाप फोल्डर पर क्लिक करना है इसे आप क्लिक करने एड़ मिनिस्टेटर से इसे ओपन करेंगे ओके आपको सिम् प्रोसेस करते ही जाना है और इसे ओपन करने बाद कुछ से कुछी दर में फ्रेंस यह जो है वी ओपन हो जाएगा ओके तो आप फ्रेंस यहां पर देख सकते हैं विंडोज चेंट सेटप सेटप फाइल जो है वह लॉंच हो चुका है और यहीं से फ्रेंस आपको बस यह लास्ट स्टेफ है और देन फ्रेंस यह डाउनलोडिंग का प्रसेस्ट होगा है हमारे पास प्रेंस अल्यडी डाउनलोड कर रखें लेटेस्ट वर्जन तो नहीं है फ्रेंस वही उनी सुनों पुराना वर्जन है तो बस आपको फ्रेंस यहां से डाउनलोड करना किस तरह से डाउनलोड करना सो में बस आपको इस वीडियो में बता रहा है और देन इसे किस तरह से मौंड करना है और अपने पिन रप आप फिर एक मेसेज आपको देखने को मिलेगा इस के बाद जरुर्धा इस तरह का इंटरफेस्ता ओडिखने को मिलेगा तो यहां फ्रेंश आप्ग्रेट इस पी सी नहीं धर इस फटे नहीं ओप निचे में फ्रेंट को को देख सकते हैं अगर फ्रेंज यहां पर जो है वो इंस्टाल कर लाता है यहां पर यहां पर लेंग्वेज उनाइट इस्टेट रखना इंग्लिस तो है नहीं मतलब इंग्लिस इंडिया है नहीं तो फ्रेंस आपको इंग्लिस इंग्लिस रखना है यहां पर एडिशन विंडोस 10 ओके यहां पर 64-bit अर्किटेक्ट्टर अजो है वो 64-bit 32-bit फ्रेंस आप अगर 64-bit भी रख सकते हैं 32 भी में यहां पर इकमाने करूंगा आप दोनों रखें आप में लेंगे हैं आप करना है और यहां पर यहां पर में पराहिए जोया पर क्लिक करना है क्योंकि हमाइब से आइस्ट आप हो को डाव्लोग करना सब्सक्राउठ करना माइब प्रवाइब देख सकते हैं जी रो पर्सेंट से हन्डेट पर्सेंट फिलाल मैं इसे जो है वो क्रोज करता हूं कि हमारे पास और लेडी विंडोज टेन का आइसो है ओके तो अभी फिलाल मैं इसे क्लोज करता हूँ और देन आड़ यह वांट इस एक्जिट ओके यह स्पे क्लिक करना है और यह फ्रेंस एक्जिट हो जागा तो अब मैं आप लोग को इस वीडियो में बता रहा हूँ किस तरह से फ्रेंस आप इसे माउंट कर सकते हैं तो यह क्लोज आज है अगर लेटेस्ट अब आपको अगर डाउडोड करते हैं तो फ्रेंस आपके पास उतना जो है वह जी होना चाहिए आपको इसे क्लिक करना है और मांट पर आप जहीं से ही क्लिक करेंगो तो प्रेंस आपको इस तरह का देखने को मिलेगा तो छिब आप इसे कंट्रो सारे चार्जी विकाए तो समय लागे का 10 से 15 मिनट तो यहां प्रेंस आपको वेट करना और दन आपका यह पेंड्राइब कंप्लीटली जो हो बूटेबल बन चुका है आप किसी भी कंप्यूटर में विंडोस 10 को इस्टॉल करने के लिए फ्रेंस आप रेड़ी हैं ओके तो बस आज की वीडियो में इतना है इसी तरह से प्रेंस आप अपन राइब को बूटेबल बना सकते हैं और आइसो को डाउलोड करना है और दन मांट करके इसे पेस्ट कर सकते ओके तो बस आज की वीडियो में अगर प्रेंस आपको हमारी यह वीडियो ची लगती है तो जरू झाल झाल